Hello guys, welcome to our YouTube channel study with Aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास लेके आई हूँ। तो देखिए, आपके आगामी वीडियो वीडियो एग्जाम के रिगार्डिंग आप सभी को Study with Aim के द्वारा Practice Set प्रोवाइड किए जा रहे हैं, जिसका पार्ट 21 आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये Practice Set हैं और इन Practice Sets को UKSSSC के पैटर्न पर तैयार किया गया है, जो कि वीडियो वीडियो एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाले हैं। तो आप सभी लोग हमारे इस Practice Set में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। चलिए आज के इस Practice Set को हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel Study with Aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें, ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुँच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, ये भी Study with Aim के नाम से ही बना हुआ है और टेलीग्राम चैनल पर रात को 8 बजे क्विज़ का भी आयोजन किया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको क्विज़ के रूप में दिए जा रहे हैं, तो आप क्विज़ ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए इस सेशन को स्टार्ट कर लेते हैं और इस सेशन का पहला क्वेश्चन है, वर्ष 1929 के लाहौर कांग्रेस अधिवेशन में कुमाऊं का प्रतिनिधित्व किसने किया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए, वर्ष 1929 के लाहौर कांग्रेस अधिवेशन में कुमाऊं का प्रतिनिधित्व किया था हर्षदेव औली ने। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है। अगला देखेंगे, गोविंद वल्लभ पंत भारत के गृह मंत्री कब बने? गोविंद वल्लभ पंत भारत के गृह मंत्री बने थे वर्ष 1955 ईस्वी में। अगला देखेंगे, उत्तराखंड का भगीरथ कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उत्तराखंड का भगीरथ कहा जाता है पी बी कौटले को। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किसे गढ़वाल में हिंदी पत्रकारिता का भीष्म पितामह कहा जाता है? देखिए, गढ़वाल में हिंदी पत्रकारिता का भीष्म पितामह कहा जाता है विशंबर दत्त चंदोला को। अगला क्वेश्चन है, दुगड्डा में शहीद मेले की शुरुआत करवाई। देखिए, दुगन-, दुगड्डा में शहीद मेले की जो शुरुआत है ये करवाई थी किसने? भवानी सिंह रावत ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, केंद्रीय संस्कृत संस्थान का श्री रघुनाथ कीर्ति परिसर स्थित है। देखिए, केंद्रीय संस्कृत संस्थान का श्री रघुनाथ कीर्ति परिसर ये स्थित है आपके देवप्रयाग में। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे, डॉक्टर बोसी सेन ने विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान शाला की स्थापना की। देखिए, बोसी सेन ने विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधानशाला की स्थापना की थी अल्मोड़ा में, और कब की गई इसकी स्थापना ये बताना है। दिए गए ऑप्शन में करेक्ट आंसर हो जाएगा वर्ष 1924 में। अगला देखेंगे, शोर का अतीत पुस्तक के लेखक हैं। देखिए, शोर का अतीत इस पुस्तक के लेखक हैं राम सिंह। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड का प्रथम केंद्रीय विश्वविद्यालय है। देखिए, उत्तराखंड राज्य का प्रथम केंद्रीय विश्वविद्यालय है एच एन बी गढ़वाल विश्वविद्यालय श्रीनगर, यानी कि हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल विश्वविद्यालय जो कि श्रीनगर में लोकेटेड है, ये उत्तराखंड राज्य का प्रथम केंद्रीय विश्वविद्यालय है। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखेंगे, राज्य की सबसे छोटी रेल लाइन टर्मिनल है। देखिए राज्य की सबसे छोटी रेल लाइन टर्मिनल है आपकी टनकपुर टर्मिनल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, करक और मकर संक्रांति त्योहार कौन सी जनजाति के लोग विशेष रूप से मनाते हैं? तो देखिए करक और मकर संक्रांति का जो त्योहार है ये कौन सी जनजाति के लोग विशेष रूप से मनाते हैं? दिए गए ऑप्शन में करेक्ट आंसर है आपके राजी जनजाति के लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोटिया जनजाति में कौन सी जाति खुद को खस राजपूत नहीं मानती? तो देखिए भोटिया जनजाति की ये उपजाति है जाट, जो कि खुद को खस राजपूत नहीं मानती है। ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखेंगे, निम्न में से कौन सा लोक नृत्य प्रणय नृत्य नहीं है? तो देखिए ये लोक नृत्य है आपका पौना, जो कि प्रणय नृत्य नहीं है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है आपका, पुष्करणी तीर्थ किसका उपनाम है? देखिए पुष्करणी तीर्थ ये उपनाम है हेमकुंड का। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखेंगे, शंभु निशंभ पर्वतों के पास कौन सा मंदिर स्थित है? तो देखिए शुंभ निशुंभ जो पर्वत है इनके पास स्थित है आपका कौन सा मंदिर? नीलकंठ मंदिर। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सा कुंड बद्रीनाथ के पास स्थित नहीं है? तो देखिए ये कुंड है आपका कौन सा कुंड? रेतस कुंड, जो कि बद्रीनाथ के पास स्थित नहीं है। अगला देखेंगे, लंदन फोर्ट किला स्थित है। लंदन फोर्ट किला स्थित है पिथौरागढ़ जनपद में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में कौन सुमेलित नहीं है? तो देखिए एक साइड आपको यहाँ पे मंदिर दिए गए हैं, दूसरे साइड शीतकालीन पूजा स्थल दिए गए हैं। तो कौन से मंदिर की शीतकालीन पूजा स्थल कहाँ पर होती है, कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है वो बताना है। तो देखिए तुंगनाथ की जो शीतकालीन पूजा है ये मक्कू मठ में होती है, रुद्रनाथ की ऊखी मठ में नहीं होती है। फिलहाल आप इसका राइट आंसर लगाने की कोशिश कीजिए, रुद्रनाथ की शीतकालीन पूजा कहाँ पर होती है। और बद्रीनाथ की जो शीतकालीन पूजा होती है ये नरसिंह मंदिर में होती है, ये भी आपका बिल्कुल सही है। केदारनाथ मंदिर की होती है ओंकारेश्वर में। रुद्रनाथ की बात करें तो रुद्रनाथ की शीतकालीन जो पूजा होती है ये कहाँ पर होती है? ऊखी मठ में नहीं होती है, गोपेश्वर में होती है। तो इसे नोट डाउन कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट आपका ये पॉइंट है। और देखिए रुद्रनाथ जो है ये पितृ तीर्थ के नाम से प्रसिद्ध है और पंचम केदारों में ये कौन सा केदार है? चतुर्थ। पंचम केदारों में ये चतुर्थ केदार है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, Bride and corner नामक प्रसिद्ध तीर्थ स्थल कहाँ स्थित है? देखिए, ब्राइड एंड कॉर्नर नामक प्रसिद्ध जो स्थल है ये आपके स्थित है अल्मोड़ा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा ताल सात पहाड़ियों से घिरा है? ये ताल है आपका नैना झील, जो कि कितने सात पहाड़ियों से घिरा हुआ है। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राज्य में नई पर्यटक नीति कब घोषित की गई? राज्य में नई पर्यटक जो नीति है ये घोषित की गई थी वर्ष 2018 में। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, निम्न में कहाँ नाशपाती और अखरोट का उत्पादन नहीं होता है? देखिए, नाशपाती और अखरोट का उत्पादन नहीं होता है उधम सिंह नगर जनपद में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड राज्य की देश में स्थिति है। तो देखिए, उत्तराखंड राज्य के देश में स्थिति बतानी है कहाँ पर है, तो दिए गए ऑप्शन में करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका उत्तर पश्चिम में। अगला देखेंगे, वर्ष उन्नीस सौ पचानवे में श्रीयंत्र टापू यानी जो कि श्रीयंत्र टापू जो है ये श्रीनगर में स्थित है। तो यहाँ पर निम्न में कौन शहीद हुए थे ये बताना है। तो देखिए, वर्ष उन्नीस सौ पचानवे में श्रीनगर में शहीद हुए थे इनमें से कौन? राजेश रावत और यशोधर बेंजवाल दोनों हुए थे। तो आपका ए और सी दोनों यानी कि ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखें, देवी दत्त पंत की अध्यक्षता में मसूरी में उत्तराखंड क्रांति दल का गठन कब हुआ? तो देखिए, देवी दत्त की अध्यक्षता में इसका गठन हुआ था उत्तराखंड क्रांति दल यानी कि यूकेडी का गठन। और इसका गठन कब हुआ था? इसका गठन हुआ था 25 जुलाई उन्नीस सौ उनासी में। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला चौथे क्रम का जिला कौन सा है? देखिए, सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला चौथे क्रम का जिला है पौड़ी गढ़वाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डूँगी पैंतोली आंदोलन किससे संबंधित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डूँगी पैंतोली आंदोलन का संबंध है वन वृक्षों की कटाई के विरोध से। अगला क्वेश्चन है, राज्य में कुल कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं? देखिए, राज्य में राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या कितनी है? छह है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जाड़ गंगा और भागीरथी का संगम किस स्थान में होता है? जाड़ गंगा और भागीरथी नदी का संगम होता है कहाँ पर? लंका नामक स्थान में। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, भक्त दर्शन ने माउंट आबू की तुलना किस स्थल से की है? भक्त दर्शन ने माउंट आबू की तुलना की है गौमुख से। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मंदाकिनी धारा या झरना स्थित है। देखिए, मंदाकिनी धारा एवं झरना ये आपके उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखेंगे, कुमाऊं मंडल का गठन कब किया गया? कुमाऊं मंडल का गठन किया गया था 1854 में। अगला देखेंगे, किन्होंने गैरसैंण को राजधानी बनाने की मांग की थी? तो देखिए, गैरसैंण को राजधानी बनाने की मांग की गई वीरचंद सिंह गढ़वाली के द्वारा, यानी कि ऑप्शन ए यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला देखेंगे, भोटिया जनजाति में घी की चाय पीने वालों को कहा जाता है। देखिए भोटिया जनजाति में घी की चाय पीने वाले लोगों को क्या कहा जाता है? मालछा कहा जाता है। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, किस स्थल का स्कंद पुराण में भास्कर प्रयाग नाम से उल्लेख मिलता है? तो देखिए ये स्थल है आपका भटवाड़ी, जिसका स्कंद पुराण में भास्कर प्रयाग नाम से उल्लेख मिलता है। अगला क्वेश्चन है आपका, राज्य के किस एयरपोर्ट को कार्गो एयरपोर्ट के रूप में विकसित किया गया है? तो देखिए राज्य का ये एयरपोर्ट है पंतनगर एयरपोर्ट, जिसको कार्गो एयरपोर्ट के रूप में विकसित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय तटरक्षक बल के महानिदेशक पद पर पहुँचने वाले राजेंद्र सिंह उत्तराखंड के किस स्थान के निवासी हैं? तो देखिए करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का चकराता के, चकराता के निवासी हैं राजेंद्र सिंह, जो कि भारतीय तटरक्षक बल के महानिदेशक पद पर पहुँचे हैं। अगला देखेंगे, उत्तराखंड के मेयर कब से महापौर कहे जाने लगे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उत्तराखंड के जो मेयर थे ये महापौर कहे जाने लगे वर्ष 2016 से। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, किनके द्वारा वर्ष 2016 में न्यूजीलैंड की सबसे ऊँची चोटी माउंट कुक पर तिरंगा फहराया गया? तो देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे ताशी और नुक्शी के द्वारा। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे, श्रीयंत्र टापू स्थित है। श्रीयंत्र टापू ये आपके श्रीनगर में स्थित है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखेंगे, एकात्मक संरचना और अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली के रूप वाले देश का एक उदाहरण है। तो देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का फ्रांस। एकात्मक संरचना और अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली रूप वाले देश का एक उदाहरण है फ्रांस। अगला क्वेश्चन है, आसान ऋण की खिड़की किसे कहा जाता है? देखिए आसान ऋण की खिड़की कहा जाता है आईडीए को। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष में भारत के राष्ट्रपति ने आंतरिक अव्यवस्था के कारण आपात स्थिति लागू की थी? तो देखिए ये वर्ष था आपका वर्ष 1975। वर्ष 1975 में भारत के राष्ट्रपति ने आंतरिक अव्यवस्था के कारण आपात स्थिति लागू की थी। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे, भारत के उपराष्ट्रपति पर अभियोग किसके द्वारा लगाया जा सकता है? भारत के उपराष्ट्रपति पर अभियोग लगाया जा सकता है राज्यसभा के द्वारा। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत के संविधान की कौन सी अनुसूची राज्यसभा में सीटों के बंटवारे का निर्धारण करती है? तो देखिए, भारत के संविधान की ये अनुसूची है, चौथी अनुसूची, जो कि राज्यसभा में सीटों के बंटवारे का निर्धारण करती है। अगला क्वेश्चन है आपका, किसने कहा था अच्छा नागरिक अच्छा राज्य बनाता है और बुरा नागरिक बुरा बनाता है? तो देखिए, यह कथन दिया था अरस्तु ने। अरस्तु ने कथन दिया था कि अच्छा नागरिक अच्छा राज्य बनाता है और बुरा नागरिक बुरा राज्य बनाता है। अगला देखेंगे, गौतम बुद्ध के संबंध में सभी सही हैं सिवाय एक के। तो देखिए, गौतम बुद्ध के संबंध में सभी सही हैं सिवाय एक के। ये सिवाय कौन सा है ये बताना है। तो देखिए, दिए गए ऑप्शन में करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, उन्हें ज्ञान की प्राप्ति राजगृह में हुई थी। ये कथन गौतम बुद्ध के संबंध में सही नहीं है, बाकी कथन आपके बिल्कुल सही हैं। अगला क्वेश्चन है, गुजरात में किस स्थान पर हड़प्पा की सभ्यता के अवशेष मिले हैं? तो देखिए, गुजरात में ये स्थान कौन सा है? ये स्थान है लोथल, जहाँ पर हड़प्पा की सभ्यता के अवशेष मिले हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मराठा राज्य का दूसरा प्रवर्तक किसे माना जाता है? मराठा राज्य का दूसरा प्रवर्तक माना जाता है बालाजी विश्वनाथ को। अगला क्वेश्चन है, सांची क्यों विख्यात है? सांची विख्यात है सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप गुफा चित्रकारी के लिए, यानी कि ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आ रहा है तो जल्दी से आप सभी लोग लाइक कर लें। जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए। सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। डेली ये प्रैक्टिस सेट रात को आठ बजे study with Aim के द्वारा प्रोवाइड किया जा रहा है वीडियो वीपीडीओ एग्जाम के रिगार्डिंग, तो आप डेली बेसिस पे इसे ज्वाइन कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, चालुक्य वंश का सर्वाधिक प्रसिद्ध शासक कौन था? देखिए, चालुक्य वंश का सर्वाधिक प्रसिद्ध शासक था पुलकेशिन द्वितीय। अगला क्वेश्चन है, 323 ईस्वी पूर्व में सिकंदर महान की मृत्यु हुई थी। तो देखिए, सिकंदर महान की जो मृत्यु हुई थी ये 323 ईस्वी पूर्व में हुई थी और कहाँ पर हुई थी ये बताना है। तो दिए गए ऑप्शन में राइट आंसर हो जाएगा आपका बेबीलोन में। अगला देखेंगे, अष्टदिग्गज निम्न में से किस राजा से संबंधित थे? अष्टदिग्गज संबंधित थे कृष्ण देव राय से। अगला क्वेश्चन है आपका, कश्मीर में कनिष्क के शासनकाल में जो बौद्ध संगति आयोजित हुई थी उसकी अध्यक्षता निम्नलिखित में से किसने की थी? तो देखिए, कश्मीर में कनिष्क के शासनकाल में जो बौद्ध संगति आयोजित हुई थी और इस संगति की अध्यक्षता किसने की थी इनमें से? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर वसुमित्र ने। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सी स्मृति प्राचीनतम है? तो देखिए इनमें से प्राचीनतम स्मृति है मनुस्मृति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस युद्ध को जीतने के बाद शेरशाह सूरी ने दिल्ली में अफगान सत्ता की स्थापना की थी? तो देखिए ये युद्ध है आपका कौन सा युद्ध? चौसा का युद्ध, जिसे जीतने के बाद शेरशाह सूरी ने दिल्ली में अफगान सत्ता की स्थापना की। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सम्राट अशोक के पिता थे? तो देखिए ये सम्राट थे बिंदुसार, जो कि किसके पिता थे? सम्राट अशोक के। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बौद्ध धर्म के त्रिरत्न के बारे में क्या असत्य है? तो देखिए त्रिरत्न के बारे में, बौद्ध धर्म के त्रिरत्न के बारे में असत्य है, इनमें से क्या करेक्ट आंसर है आपका स्तूप। अगला क्वेश्चन देखेंगे, त्रिरत्न में आते हैं आपके धम्म, संघ और बुद्ध, स्तूप नहीं आता है। अगला देखेंगे, जलियांवाला बाग कांड की जांच के लिए बनी समिति के अध्यक्ष थे। जलियांवाला बाग कांड की जांच के लिए बनी समिति के अध्यक्ष थे हंटर। अगला क्वेश्चन है, किस सिख गुरु ने औरंगजेब द्वारा दिए गए इस्लाम स्वीकार करने के आदेश को ठुकरा दिया था? तो देखिए ये सिख गुरु थे तेग बहादुर, जिन्होंने औरंगजेब द्वारा दिए गए इस्लाम स्वीकार करने के आदेश को ठुकरा दिया था। अगला क्वेश्चन है, फॉर्मेट पेंटर का प्रयोग होता है। फॉर्मेट पेंटर का जो प्रयोग होता है वो क्यों होता है, किस लिए होता है, पता रहना चाहिए आपको। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा किसी एक टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग को कॉपी करके किसी दूसरे टेक्स्ट पर प्रयुक्त करने के लिए फॉर्मेट पेंटर का प्रयोग होता है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? इनमें से ग्रीन हाउस गैस नहीं है आपके नाइट्रोजन। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, कर को प्रतिगामी तब कहा जाता है जब उसका भार क्या होता है? जब उसका भार अमीरों की तुलना में गरीबों पर बहुत अधिक पड़ता है, तो कर को प्रतिगामी तब कहा जाता है। अगला देखेंगे, निम्न में से किसको राष्ट्रीय ऋण नहीं माना जाता है? तो देखिए बीमा पॉलिसी जो है इसको राष्ट्रीय ऋण नहीं माना जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एक रुपये के नोट किसके द्वारा जारी किए जाते हैं? एक रुपये का जो नोट होता है ये जारी किया जाता है भारत सरकार के द्वारा। अगला देखेंगे, वर्ष 1856 में हिंदू विधवा विवाह को कानून सम्मत बनवाने में किसकी महत्वपूर्ण भूमिका थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए वर्ष अठारह सौ छप्पन ईस्वी में हिंदू विधवा विवाह को कानून सम्मत बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका थी ईश्वरचंद्र विद्यासागर की। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिमला समझौता कब हुआ था? देखिए शिमला समझौता हुआ था आपके 1972 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किलिमंजारो कहाँ का एक मृत ज्वालामुखी है? तो देखिए किलिमंजारो जो है ये एक मृत ज्वालामुखी है और कहाँ का है ये बताना है। तो दिए गए ऑप्शन में आपका राइट आंसर हो जाएगा कहाँ का? तंजानिया का। अगला क्वेश्चन देखेंगे, खट्टे फलों की कृषि निम्नलिखित में से किस प्रकार की कृषि के अंतर्गत की जाती है? तो देखिए, खट्टे फलों की जो कृषि है ये किस प्रकार की कृषि के अंतर्गत की जाती है? करेक्ट आंसर हो जाएगा भूमध्य सागरीय कृषि के अंतर्गत। अगला क्वेश्चन है, जैव मरुस्थल के नाम से कौन सी नदी जानी जाती है? जैव मरुस्थल के नाम से जानी जाती है दामोदर नदी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, 15 31 64 131 यहाँ पे इक्वेशन दी गई है और आपको यहाँ पे डॉट डॉट जहाँ पे दिया गया है कौन सी इक्वेशन यहाँ पे आएगी, अगला नंबर कौन सा आएगा ये बताना है। तो दिए गए ऑप्शन में आपका राइट आंसर हो जाएगा 266। अगला क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से उस विकल्प को चुनिए जो अन्य तीनों विकल्पों से भिन्न है। तो देखिए ये विकल्प हो जाएगा आपका लंबा ऊंचा, जो कि अन्य विकल्पों से भिन्न यानी कि अलग है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किसी निश्चित कोड भाषा में लेसन को N G U Q M L के रूप में कोडित करते हैं, तो उसी कोड, कोड भाषा में पजल को कैसे कोड करेंगे ये बताना है। तो दिए गए ऑप्शन में आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा R W B X J C, option B यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, भारत में निम्न में से किस राज्य में सर्वाधिक ग्रामीण साक्षरता पाई जाती है? तो देखिए भारत का ये राज्य कौन सा है इनमें से? ये राज्य है आपका गोवा, जहाँ पर सर्वाधिक ग्रामीण साक्षरता पाई जाती है। अगला देखेंगे, भारत में सर्वाधिक कोयला भंडार किस राज्य में पाए जाते हैं? तो देखिए भारत में सर्वाधिक कोयला भंडार पाए जाते हैं झारखंड राज्य में। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। सेशन आप लोगों ने अभी भी शेयर नहीं किया है, जल्दी से इस सेशन को आप लोग शेयर कर दीजिए। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय अर्थव्यवस्था में शिथिल काल है। देखिए भारतीय अर्थव्यवस्था में शिथिल काल है जनवरी से जून तक का। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, यदि कोई मंत्री मंत्रिमंडल के किसी निर्णय से सहमत नहीं है तो क्या होता है? तो उसे त्याग पत्र देना पड़ता है। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, ट्रैक बाल उदाहरण है। ट्रैक बाल जो है ये उदाहरण है पॉइंटिंग डिवाइस का। अगला क्वेश्चन देखेंगे, माउस के दाएं बटन पर क्लिक करने से दिखाई देता है। माउस के दाएं बटन पर क्लिक करने से क्या दिखाई देता है? एक विशेष मेन्यू दिखाई देता है। अगला देखेंगे, सीडी रोम का पूर्ण रूप है। सीडी रोम का पूर्ण रूप है compact disc read only memory. Option A यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखेंगे, कौन सा शब्द असुर का पर्यायवाची नहीं है? तो देखिए असुर का पर्यायवाची नहीं है इनमें से धूमकेतु। अगला देखेंगे, सुषुप्ति का विलोम है। सुषुप्ति का विलोम हो जाएगा जागृति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए वाक्य के लिए एक शब्द का चयन कीजिए। तो देखिए यहाँ पे एक वाक्य दिया गया है, पाप करने के बाद स्वयं दंड पाना। तो इसके लिए एक शब्द बताना है, इसके लिए एक शब्द हो जाएगा प्रायश्चित। अगला देखेंगे, शुद्ध शब्द छाटिए, शुद्ध शब्द छांट लेना है, इसमें से शुद्ध शब्द है आपका अभ्यस्त, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे, विद्वान शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? विद्वान शब्द का स्त्रीलिंग होता है विदुषी। अगला देखेंगे, जिसके बराबर का कोई न हो उसके लिए एक शब्द बताना है। तो देखिए, जिसके बराबर का कोई ना हो उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है अनुपम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम सीता से सुंदर है, इस वाक्य में कौन सा कारक है? राम सीता से सुंदर है, इस वाक्य में कारक है आपका अपादान कारक। अगला क्वेश्चन है, जो कवि लोकप्रिय होता है उसका सम्मान सभी करते हैं, इस वाक्य का सरल वाक्य होगा। तो देखिए, जो कवि लोकप्रिय होता है उसका सम्मान सभी करते हैं, इस वाक्य का सरल वाक्य हो जाएगा, लोकप्रिय कवि का सम्मान सभी करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, जिसे कठिनाई से जीता जा सके। देखिए, जिसे कठिनाई से जीता जा सके इसे कहा जाता है दुर्जेय। अगला देखेंगे, एक आंख न भाना कहावत का अर्थ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक आंख न भाना इस कहावत का अर्थ है बिल्कुल अच्छा न लगना। अगला क्वेश्चन है आपका, अभ्यंतर का सही अर्थ है। अभ्यंतर का सही अर्थ है किसी वस्तु का भीतरी भाग। अगला है, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? देखिए, हिंदी दिवस आपके 14 सितंबर को मनाया जाता है। अगला देखेंगे, इलाहाबाद यानी प्रयागराज में बोली जाने वाली बोली है। इलाहाबाद प्रयागराज में बोली जाने वाली बोली है अवधी बोली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्रौपदी का चीर होना मुहावरे का अर्थ है। द्रौपदी का चीर होना इस मुहावरे का अर्थ है अत्यधिक विस्तृत होना। अगला क्वेश्चन है, बहिर्मुखी शब्द में कौन सा उपसर्ग है? बहिर्मुखी शब्द में उपसर्ग है आपका बहिर् उपसर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, मधुर मधुर मेरे दीपक जल में अलंकार है। तो देखिए, मधुर मधुर मेरे दीपक जल में, इसमें अलंकार बताना है, तो इसमें अलंकार है आपका पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार। अगला क्वेश्चन है, निम्न विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। दिए गए ऑप्शन में तत्सम शब्द है आपका निकृष्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ी किस भाषा की बोली है? तो देखिए, छत्तीसगढ़ी जो है ये किस भाषा की बोली है ये बताना है। तो जिन लोगों को आंसर आ रहा है आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। तो देखिए, दिए गए ऑप्शन में आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा पूर्वी हिंदी। छत्तीसगढ़ी ये किस भाषा की बोली है? छत्तीसगढ़ी किस भाषा की बोली है ये बताना है, तो करेक्ट आंसर है आपका पूर्वी हिंदी की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सी पुस्तक प्रेमचंद द्वारा लिखित नहीं है? प्रेमचंद द्वारा लिखित पुस्तक नहीं है इनमें से वसुधा। और लास्ट क्वेश्चन है आज के इस प्रैक्टिस सेट का, जब किसी सामान्य बात का विशेष बात से तथा विशेष बात का सामान्य बात से समर्थन किया जाए वहाँ कौन सा अलंकार होगा? जब किसी सामान्य बात का विशेष बात से तथा विशेष बात का सामान्य बात से समर्थन किया जाए वहाँ पर होता है आपका अर्थानंद अर्थांतरन्यास अलंकार। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तो ओके गाइस, आज के सेशन में इतना ही। आई होप आप सभी को आज का ये सेशन काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आता है तो सेशन को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।